नमस्कार, मैं हूं नगमा और मेरे साथ मेरे सहयोगी Akhilesh Sharma और आपका स्वागत है चुनावी रणनीति में। अब नतीजे आने में सिर्फ दो दिन बाकी रह गए हैं और उसके पहले आज अमित शाह और प्रधानमंत्री बीजेपी मुख्यालय में केंद्रीय मंत्रियों से मिले हैं, जिसे एक तरह से थैंक्स गिविंग कहा जा रहा है। और इसके बाद अमित शाह ने एनडीए के जो सहयोगी हैं उनके लिए दिल्ली के अशोका होटल में रात के खाने की भी दावत दी है और इसे बताया जा रहा है कि यहाँ पे आगे की रणनीति भी तय हो सकती है, क्योंकि इस दफा हालांकि तमाम एग्जिट पोल जो हैं वो बहुमत का आंकड़ा दे रहे हैं एनडीए को, लेकिन हो सकता है बीजेपी को सहयोगियों की जरूरत पड़े। अखिलेश
जी बिल्कुल, और हमारे साथ खास मेहमान मौजूद हैं इस पर चर्चा करने के लिए कि क्या एनडीए का विस्तार होगा या हो सकता है या ज़रूरत पड़ेगी एनडीए को अपना विस्तार करने के लिए। हमारे साथ अंबिकानंद सहाय जी जो है वो वरिष्ठ पत्रकार इस वक्त स्टूडियो में मौजूद है। हमारे साथ पिनाकी मिश्रा जी भी जुड़ेंगे जो कि बीजेडी के वरिष्ठ नेता हैं। इसके अलावा केसी त्यागी जी जो कि जेडीयू के महासचिव, वो भी हमारे साथ थोड़ी देर में जुड़ेंगे। लेकिन अंबिकानंद जी, आप किस तरह से देख रहे हैं कि चुनाव के नतीजे आने से पहले कहा तो जा रहा है कि ये धन्यवाद एक तरह से दिया जा रहा है कि पाँच साल सबने मिलकर के साथ में काम किया है, इसलिए चुनाव नतीजे आने से पहले सबको धन्यवाद दे दिया जाए। लेकिन क्या ये एक कोशिश दिखाने की भी है कि दूसरी तरफ जहां इक्कीस पार्टियां विपक्ष की अपनी ओर से कोशिश कर रही हैं ईवीएम को मुद्दा बनाने की, वहीं एनडीए दिखाए कि वो एकजुट है?
अखिलेश जी, इसको मैं सिंपल शब्दों में कहूँगा, ये किलेबंदी की राजनीति हो रही है और लाख एग्जिट पोल अपना रिजल्ट दिखलाएं, लेकिन ठीक उस तरह जिस तरह बच्चे का जब तक फाइनल रिजल्ट नहीं आ जाता है, वो कितना भी कॉन्फिडेंट हो उसे यकीन नहीं होता है। तो असमंजस है और ये सच्चाई है। रही एनडीए की बात आपने पूछी, तो ये समझने की बात है कि देखिए जो एग्जिस्टिंग एनडीए है वो तो एकजुट है, वो कॉन्फिडेंट भी है on the back of exit poll results, इसमें भी कोई शक नहीं है। लेकिन अंदर खाने सब ये जानते हैं कि यदि रिजल्ट कुछ कमजोर पड़ा, मतलब एनडीए को विस्तार की जरूरत हो, तो अपने घर को तो मजबूत रखना ही है, बढ़ाने का प्रयास करना है। और उस स्ट्रेटजी पे मैं नहीं समझता हूं कि अलाइज से आज कोई बात होगी, लेकिन अमित शाह जी, प्रधानमंत्री जी और बीजेपी के बीजेपी हाई कमांड, मैं तो समझता हूं कि दो ही लोग हैं, हो सकता है एक दो चार और हो सलाहकार, तो उनसे बातें होंगी कैसे बढ़ाया जा सकता है, और एक ही दिशा में सब देखेंगे, और वो है तेलंगाना, आंध्रा और उड़ीसा। आज की आप देखिए एनडीए की बैठक में, एग्जिस्टिंग एनडीए की बैठक हो रही है, बाहर से किसी को इनवाइट नहीं किया गया है। लेकिन ये महत्वपूर्ण जरूर है कि लाख तल्ख तेवर के बावजूद स्वयं उद्धव ठाकरे आज आए हैं,
जी, वो लंदन में थे, इसलिए दोपहर में उनकी फ्लाइट लैंड की है, सीधे वहां से वो पहुंचे हैं, ये हमें बताया गया है। नीतीश कुमार भी आए हैं, इसके अलावा प्रकाश सिंह बादल भी आए हैं।
वो आए हैं।
कैसी त्यागी जी हमारे साथ जुड़ गए। त्यागी जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप किस तरह से देख रहे हैं ये जो मेल मुलाकात का सिलसिला चला है, ये सिर्फ एक आभार प्रदर्शन है या फिर खेमेबंदी की भी एक कोशिश है, जैसा कि अंबिकानंद सहाय जी यहाँ स्टूडियो में बोल रहे हैं?
नहीं, ये रूटीन मीटिंग है चुनाव के बाद अपने साथियों से सलाह मशवरा करने के लिए और जानने के लिए भी कि उनके राज्यों में कैसी परिस्थितियां रही हैं। और मुझे नहीं लगता कि किसी सॉलिडरिटी की एनडीए के अंदर आवश्यकता है। खास तौर से जो तीनों पार्टियां हैं, चारों पार्टी बल्कि जन, जनता दल यू, अकाली दल और शिवसेना और आसाम गण परिषद, ये चार तो इसके एनडीए के जीवन काल से ही में इसके साथ रहे हैं।
हम्म
हम लोगों के बीच में किसी तारतम्य की भी कमी नहीं है।
जी,
पर बीच बीच में ऐसा लगता रहा कि तारतम्य की कमी फिर भी रही केसी त्यागी साहब, खास करके जहां तक हम जेडीयू की बात करें, वो अलग बात है कि मनमुटाव जो है वो खत्म हो गया है।
नहीं नगमा जी, जो आइडियोलॉजिकल इश्यूज हैं, हम सोशलिस्ट मूवमेंट से निकल करके आए हैं। जनसंघ की स्थापना अलग है, कम्युनिस्टों की अलग है, तो हम लोग डिफरेंट हैं and we are proud of it.
हम्म
हमें अपने सोशलिस्ट होने का भी और धर्मनिरपेक्ष होने का भी पल पल गुमान रहता है और उससे हम कभी पीछे नहीं हटते हैं। अब साध्वी प्रज्ञा वाले मामले पर
तो आप हाँ,
जी।
जिस तरह से उन्होंने करकरी के बयान मामले में बयान दिया, उसको हमने अच्छा नहीं माना, वो
हम्म।
तो ये ये गठबंधन त्यागी जी, ये गठबंधन धर्म ही है आपका कि जो आपने बिहार चुनाव में मैनिफेस्टो जारी नहीं किया ताकि बीजेपी को परेशानी ना हो।
गलत बयान था उनका। और महात्मा गांधी के हत्यारों को महिमा मंडित, हमने मैनिफेस्टो जारी किया कि नहीं किया, उससे ज्यादा महत्वपूर्ण यह है कि नीतीश कुमार जी और पार्टी के प्रवक्ता समय समय पर उन सारे सवालों को उठाते रहे जिसको जिसको NDTV भी एंजॉय कर रहा था और हमारे जैसे लोग भी एंजॉय कर रहे थे।
<laughs> जी, हमारे साथ इस वक्त पिनाकी मिश्रा भी जुड़ रहे हैं जो बीजेपी बीजेडी के नेता हैं। और बीजेडी, पिनाकी मिश्रा, ये आपने खुद कहा कि बराबर दूरी बनाए रहेंगे कांग्रेस और बीजेपी से, पर जिस तरह के एग्जिट पोल के नतीजे हैं, ये संभावना है कि बीजेपी के साथ भी जा सकती है बीजेडी, दूसरी तरफ भी जा सकती है। तो आप देख रहे हैं कि उड़ीसा के लिए क्या अच्छा होगा? कुछ स्थिति इस वक्त आप अभी तो आपके लिए साफ नहीं होगी, वेट एंड वॉच है अभी भी।
नगमा जी देखिए, हम एक ही राजनीतिक दल हैं जिसने अपने मैनिफेस्टो में ये खुलम खुला ये लिख दिया है कि जो भी राष्ट्रीय दल उड़ीसा को जस्टिस देगा, जो भी राष्ट्रीय दल उड़ीसा का जो हक है वो हक अदा करने के लिए जो अगर राष्ट्रीय दल सामने आएगा तो हम उसको सपोर्ट करेंगे। ये बड़ी सीधी बात है। इसमें हमने कोई, देखिए, कुछ हमने कोई छुपाया नहीं है कुछ, ये हमारे मैनिफेस्टो में है।
जी।
तो नवीन बाबू जब बार बार कहते हैं कि मैं इक्विडिस्टेंट हूं दोनों से, वो तो वो गलत नहीं कहते हैं, ना वो कुछ छुपाने के लिए कहते हैं, ना कुछ दिखाने के लिए कहते हैं। ये बात जो वो करते हैं वो बिल्कुल ऐसी बात है जो उनकी नीति और नियत और उनकी बात में कोई अंतर नहीं है।
लेकिन पिनाकी जी, आ, जी
तो हमारा इसलिए बड़ा बहुत क्लियर है, अगर किसी को हमारी आवश्यकता पड़ेगी, पहले तो पहले
जी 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 आप अपनी बात पूरी कर लें।
देखिए, पहले तो मैं बता दूं कि चूंकि मैं आपके चैनल पे आज पहली बार आ रहा हूं, तो जो एग्जिट पोल है उससे तो हम कंप्लीटली उससे हम एकमत नहीं है।
सहमत नहीं। हम्म।
सिंपल बात है, अगर अगर उड़ीसा का असेंबली इलेक्शन में बीजेडी को 105 110 सीटें मिल रही हैं और अगर कोई कहे कि हमें पार्लियामेंट में दो या चार मिलेंगी, तो इसका मतलब करीब आप समझ लीजिए हर पार्लियामेंट सेगमेंट में, जैसे मेरे पूरी पार्लियामेंट सेगमेंट में 11 लाख का पोलिंग हुआ है, तो तीन लाख लोग कम से कम क्रॉस वोट करना चाहिए कि नीचे नवीन बाबू को और ऊपर मोदी जी को।
हम्म हम्म
जी।
इसका मतलब साठ एक लाख लोग उड़ीसा में इस तरह से डुअल वोटिंग करें, ये संभव ही नहीं है, असंभव है।
संभव नहीं, बिल्कुल नहीं, सही बात है,
तो हम लोगों का इंटरनल एग्जिट पोल बड़ा क्लियर है और सैंपल सर्वे हमारा पच्चीस तीस हजार का है पर पार्लियामेंट सेगमेंट।
जी।
ठीक है।
ये सारे एग्जिट पोल हजार बारह सौ पे किए हुए इन्होंने।
लेकिन पिनाकी जी, मैं मैं बात कर रहा हूं थोड़े से भविष्य की बात कर रहा हूं, इसलिए पिनाकी जी,
पच्चीस तीस हजार के सैंपल सर्वे हमें दिखा रहा है कि कम से कम पंद्रह सीटें उड़ीसा में।
ठीक है पिनाकी जी, मेरा सवाल भविष्य को लेकर के ये था क्योंकि हमने पिछले पांच साल में ये देखा है कि बीजेडी का एक सॉफ्ट कॉर्नर बीजेपी के लिए रहा है।
जी जी जी,
जब जब भी बीजेपी को दिक्कत हुई, खासतौर से राज्यसभा में, तो हमेशा बीजेडी ने मदद की है। क्या आगे भी ये रिश्ता बरकरार रहेगा?
मुझे माफ़ करिए, मैं आपसे फिर एक मत नहीं हो पा रहा हूँ। आप ये देखिए, 2009 में हमारा बीजेपी के साथ साथ छूटा, कंधमाल राइट्स को लेकर हमारा उनके साथ साथ छूटा।
हम्म
उसके बाद हम अपने राह, हमने अपनी राह पकड़ी, वो अपने राह पे हैं।
जी।
9 से 14 के बीच में उपा सरकार को हमने हर वो मस, मसले पे जहां पर कि देश हित की बात थी उस मसले पे हमने उनका साथ दिया है। और जहां जहां हमें लगा कि इसमें बहुत लंबी दास्तान हो जाएगी अगर मैं पूरा बताऊं, पर लेकिन जहां हमें लगा कि नहीं इसमें देश हित की बात नहीं है, जैसे लैंड एक्विजिशन एक्ट की बात है,
जी।
जी।
हमने हमने उनको सपोर्ट नहीं किया। उसी तरह से चौदह और चौदह और उन्नीस के बीच में जहां जहां हमें लगा कि बीजेपी ने जो कोई लेजिस्लेशन लाए हैं वो देश हित में है, हमने उनको सपोर्ट किया है।
हम्म। हम्म। जी।
ठीक है।
लेकिन ये कोई बात नहीं है कि हमने कोई ब्लैंकेट सपोर्ट दिया है।
हम्म।
आज तक कभी उन्होंने किसी ब्लैंकेट सपोर्ट पे हम पे ना डिपेंड किया है, ना वो डिपेंड कर सकते थे।
जी।
ठीक है, तो आप जी।
हर चीज पर केस पर केस बेसिस पर प्रधानमंत्री जी और अमित शाह जी दोनों, मैं ये भी बता दूं, दोनों ने नवीन बाबू से खुद बात की है और नवीन बाबू से बात करके उनको समझाया कि देखिए हम आपका सपोर्ट इस बात पे मांग रहे हैं इस इस कारण से।
ठीक है।
तो क्या क्या अब भी कोई बातचीत हुई है?
तो नवीन बाबू ने जहां सपोर्ट दे सकते थे दिया, जहां नहीं दे सकते थे हाथ जोड़ के अपना सपोर्ट खींच लिया।
ये ये जो वोटिंग खत्म हुई है उसके बाद कोई बातचीत हुई है पिनाकी जी? उसके बाद कोई बातचीत हुई है अमित शाह जी की नवीन पटनायक जी से कोई फोन पर बातचीत हुई है?
जी नहीं, मैं मैं साफ तौर पे कह दूं, मैं नहीं, जी नहीं, बहुत कड़ी लड़ाई हुई है हमारी बीजेपी के साथ, कांग्रेस के साथ भी उतनी ही कड़ी लड़ाई हुई है, लेकिन कांग्रेस चूंकि थोड़ा सा क्षीण पड़ गया है।
ठीक है, ठीक है। आ, जी जी। पिनाकी मिश्रा जी हमारे साथ स्टूडियो में, हमारे साथ, हाँ हाँ, हमारे साथ यहाँ पे स्टूडियो में अंबिकानंद सहाय मौजूद है, वरिष्ठ पत्रकार, और आपसे एक सवाल पूछना चाह रहे हैं।
मिश्रा जी, जहां तक मुझे याद है, अभी से तकरीबन ठीक 20 दिन पहले, जी जी अभी से ठीक तकरीबन 20 दिन पहले एक अंग्रेजी चैनल को इंटरव्यू देते हुए नवीन बाबू ने साफ कहा, कैटेगोरिकली कहा कि he doesn't want a second term for prime minister Modi.
जी जरूर, जी जरूर।
आपकी प्रतिक्रिया?
देखिए, जो नवीन बाबू ने कह दिया है तो मैं उस पर अब क्या टिप्पणी करूं, मेरी टीका टिप्पणी तो उस पर ठीक नहीं है। लेकिन एक बात तो है, आज बीजेपी जो लग रहा है सिंगल लार्जेस्ट पार्टी उभर के आएगी, NDA सिंगल लार्जेस्ट कॉन्फ़िगरेशन उभर के आएगा, इसमें कोई दो राय नहीं।
हम्म
देखिए, जो ये बात पे कोई इसमें कोई मेरे हिसाब से डाउट नहीं करना चाहिए।
हम्म
ठीक।
पॉइंट इतना है कि अगर उनको मेजॉरिटी मिलती है या मेजॉरिटी नहीं मिलती है, अगर मेजॉरिटी नहीं मिलती है कितना शॉर्ट रहता है, कितना शॉर्ट रहता है, तीस चालीस शॉर्ट रहता है, पचास साठ शॉर्ट रहता है, सौ एक सौ दस शॉर्ट रहता है, ये सारा कुछ उस पर डिपेंड करेगा।
जी जी।
कौन उनका नेता बनेगा ये तो हमारे ऊपर नहीं है। नवीन बाबू ने एक व्यक्तिगत रूप से उनको पूछा गया, मैं सवाल पूछ बता दूं आपको क्या पूछा गया है, does he deserve a second term?
जी।
उन्होंने कहा देखिए मेरे हिसाब से उन्होंने कुछ ऐसा इतना काम नहीं किया है कि he deserves a second term. इसका ये मतलब नहीं कि उन्होंने कहा कि मेरा उनसे कोई व्यक्तिगत विरोध है, नवीन बाबू का किसी के साथ कोई व्यक्तिगत विरोध नहीं है। तो वो बात नहीं है कि हम किसी के खिलाफ हैं या किसी के पक्ष में है।
तो ये
उनका दल है, उनके दल, उनका दल जिसको चुनेगा, अगर उनको हमारी आवश्यकता होगी तो हमारे जो टर्म्स हैं कि आप उड़ीसा को आप देख रहे हैं साल दर साल उड़ीसा पे किस तरह के अत्याचार कहें तो इससे और कोई दूसरी बात नहीं कह सकते हैं।
हाँ। जी।
जी।
कुदरत के इतने अत्याचार, इतने ज़्यादा साइक्लोन हर साल हमारे ऊपर आ रहे हैं और इस साल जो पुरी में आया है और कोस्टल उड़ीसा में आया है साहब, मैं बता नहीं सकता हूँ आपको, ढाई लाख इलेक्ट्रिसिटी पोल्स उखड़ गए।
जी, वैसे आज भी जो है, आज भी धर्मेंद्र प्रधान ने एक आर्टिकल लेकर के कहा है कि जो उड़ीसा में साइक्लोन आया था उसमें केंद्र ने और राज्य सरकार दोनों ने मिलकर के काम किया था।
मतलब आप ये समझिए कि उड़ीसा 20 साल पीछे चला गया है, 20 साल पीछे।
त्यागी जी हमारे साथ, त्यागी जी संक्षेप में अगर आप आ, कुछ कह सक, कह सके कि बीजेडी से क्या बीजेडी को एनडीए में आना चाहिए या बीजेडी का समर्थन लेना चाहिए, इस पर अगर आपकी राय हो तो।
नहीं, बीजेडी और जनता दल यू का तो डीएनए भी एक है। बीजू बाबू हमारे नेता रहे हैं, जब लोकदल बना था तब भी हमारे नेता थे, जनता पार्टी बनी थी तब भी हमारे नेता थे, और अभी रिसेंटली जब राज्यसभा में उपसभापति का चुनाव हुआ तो बीजू बाबू, नवीन बाबू अगर हमें सपोर्ट ना करते तो हम नहीं जीत पाते।
हाँ। जी बिल्कुल। हम्म हम्म। बिल्कुल हम्म।
इसी बीच में जो नवीन बाबू का बयान आया है उस पर जनता दल यू ने, हमारे अध्यक्ष ने, मैंने स्वयं ने सपोर्ट किया है कि ये फिट केस है उड़ीसा की, इसे विशेष राज्य का दर्जा दिया जाए।
हम्म। हाँ
जिस तरह से प्राकृतिक प्रकोप का शिकार है, जिस तरह से हर साल वहां का इंफ्रास्ट्रक्चर डिस्टर्ब होता है, तो we are with BJD on the issue of granting special status to Orissa.
हाँ हाँ। ठीक है, तो इसका मतलब इसी बहाने इसी बहाने जेडीयू ने भी स्पेशल स्टेटस की बात फिर से शुरू कर दी है अभी नतीजे आने से पहले ही।
हम इनके साथ हैं। और एंड
त्यागी जी, इस पर हम चर्चा करेंगे, पूछेंगे आपसे भी, पिनाकी जी से भी और अंबिकानंद जी से भी, लेकिन फिलहाल एक ब्रेक ले रहे हैं। तो हम बात करेंगे किस तरह से एनडीए की जो है ताकत, उसको एक तरह से कहें कि उसका प्रदर्शन हो रहा है। इस वक्त जब डिनर हो रहा है वहां पर अशोका होटल में बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह ने अपने सारे सहयोगियों को बुलाया। कैसे त्यागी जी, हम ये जानना चाह रहे थे कि क्या एनडीए मजबूत रहेगा, क्या एनडीए में कोई बिखराव तो नहीं होगा?
नहीं, एनडीए में कोई बिखराव नहीं होगा, लेकिन इसको और भी ब्रॉडबेस बनाने के प्रयास करने चाहिए।
हम्म
<clears throat> पिछली बार नीतिगत जो संबंधी मामले थे उस पर सभी दल अलग अलग स्वर में बोलते थे, जो अटल जी के समय आमतौर पर नहीं होता था। तो एक common minimum agenda on governance बनना चाहिए।
हम्म
इतना बड़ा मैंडेट मिला है, ऐसा मैंडेट तो अटल जी को भी प्राप्त नहीं हुआ, तो सिर्फ 1971 में मिसेस गांधी को इस तरह का मैंडेट मिला था।
हम्म
इसलिए इसको और कॉम्प्रिहेंसिव बनाने के लिए, और ब्रॉड बेस बनाने के लिए, वाइडर पार्टिसिपेशन के लिए, कोई भी आज मंच नहीं है।
जी।
जैसे प्रज्ञा ठाकुर का बयान है, कर करे को लेकर के भी, गांधी जी को लेकर के, कोई फोरम नहीं है जहां पर हम डिस्कस करें।
हम्म हम्म
हम्म।
हम्म
इसलिए कोई फोरम लेजिस्लेटिव भी, पार्टी लेवल पे भी, कोई बनना चाहिए, ये हमारी ज़रूर इच्छा है।
हम्म। तो जो जब आप ये बात अभी कह रहे हैं, इस तरह की कोई मांग, ये जो बैठक आज तो आप औपचारिक कह रहे हैं, पर कोई एक ऐसा फोरम है जहां आप अपनी ये बातें उठा सके कि एनडीए को जरूरत है ब्रॉड बेस्ड होने की, ताकि आप अपनी जो मतभेद हैं, क्योंकि बहुत सारे मतभेद रहे, शिवसेना का मतभेद रहा, आप लोगों के भी मुद्दों के हिसाब से आप बता रहे हैं कि मतभेद रहे, तो इनको ब, ब, बताने के लिए क्या कोई फोरम है, उसकी आप मांग करेंगे?
तो मांग ही न कर रहे हैं नगमा जी,
<laughs> वो तो आप हमसे टीवी पे बोल रहे हैं।
ये मांग ही न हुई हमारी।
जी हाँ जी जी अंबिकानंद जी, आप इस पर कुछ जोड़ना चाह रहे थे?
जी त्यागी जी।
ऐसा पिछली बार भी नीतीश कुमार जी ने भी ए, ए, एक सेकंड एक सेकंड, जो हमारे अलग अलग वैचारिक राय हैं, हम चाहते हैं उस पर आम सहमति बननी चाहिए।
हाँ।
जैसे शेड्यूल कास्ट शेड्यूल कास्ट वाला आया, कर करे का आया, शायद जी आधा सेकंड बस, और विदेश नीति के प्रश्न आते हैं तो हम चाहते हैं उन पर आम सहमति बननी चाहिए।
हम्म।
यूं भी प्रधानमंत्री कई अवसरों पर कहते कह चुके हैं कि हम विपक्षी दलों से मिलकर के आम सहमति बनाएंगे, कम से कम हमारे अंदर तो आम सहमति बननी चाहिए।
जी। जी। अंबिकानंद जी, आप इसे जोड़ना चाहेंगे, हमें एक ब्रेक लेना है, पर आप कह रहे हैं जैसे कि ब्रॉड बेस्ड होना चाहिए, तो हाँ।
जी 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 करेक्ट करेक्ट। तो मैं पॉइंटेड सवाल त्यागी जी से, अगर आपकी इजाज़त हो तो पूछना चाहता हूं कि जिस तरह वाजपेयी जी वाले एरा में जॉर्ज साहब एनडीए के अध्यक्ष थे, क्या इस बार नीतीश जी एनडीए के अध्यक्ष के तौर
जी।
कन्वीनर।
पे कन्वीनर, आप ये संयोजक उभर सकते हैं?
संयोजक। हम्म।
देखिए, ये शाह जी, इसका जवाब देना मेरे लिए मुमकिन नहीं है, मेरी इच्छा हो सकती है, क्योंकि बीजेपी का का जिस तरह का बहुमत था तो उसमें ब्रॉड समन्वय की उनका आवश्यकता इसलिए नहीं थी क्योंकि वो मेजोरिटी में थे।
हम्म। जी।
अब जो चुनाव के नतीजे आने के बाद ही हम इस पर कोई टिप्पणी करना चाहेंगे, लेकिन अगर जॉर्ज फर्नांडीज का स्थान नीतीश कुमार जी लेते हैं तो जाहिर है कि जेडीयू समेत जितने भी सहयोगी दल हैं और जो और दल खड़े हुए हैं मुहाने पर, उनको भी खींचने में हमें आसानी होगी, ऐसा हम मानते हैं।
अब
ठीक है, मैं इस वक्त एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद जब हम लौटेंगे तो एक और मुद्दा जिसके ऊपर लगातार चर्चा हो रही है वो है ईवीएम एक तो, और दूसरे इलेक्शन कमीशन की विश्वसनीयता पर। आपको पता है कि 21 पार्टियां जो हैं वो इलेक्शन कमीशन से मिलने गई और उन्होंने अपनी शिकायतों को दर्ज कराया है। इस मुद्दे पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद।
तो विपक्षी पार्टियों ने एक बार फिर से ईवीएम के खिलाफ मोर्चा खोला है। जिस तरह से लगातार आज खबरें आई हैं, कई जगह तस्वीरें आई हैं, वीडियोस आए हैं कि यूपी में ईवीएम्स जो है वो ले जाते हुए देखी गई थी, तो उसको लेकर के विपक्ष ने काफ़ी बड़ा मुद्दा बनाया। 21 पार्टियां आज दिल्ली में इकट्ठा हुई, उन्होंने चुनाव आयोग जाकर के मांग की कि 100 फीसदी वीवीपैट का मिलान होना चाहिए, तभी नतीजे घोषित होने चाहिए।
और इस बीच इलेक्शन कमीशन ने ये साफ कर दिया है एक विज्ञप्ति जारी करके कि ऐसी कोई इस तरह की कोई गड़बड़ी नहीं थी ईवीएम मशीनों के साथ। जो ईवीएम्स इस्तेमाल की गई चुनाव में वो स्ट्रांग रूम में सुरक्षित हैं, लेकिन ऑपोजिशन पार्टीज को इस बात पर भरोसा नहीं है और शिकायत इसकी भी हुई है। हंगामा मचा रहा ईवीएम को लेकर। रोली मिश्रा हमारे साथ हैं, समाजवादी पार्टी की प्रवक्ता। जब आप लोग आप उन इक्कीस दलों में शामिल थी जो मुलाकात करने के लिए गई इलेक्शन कमीशन से, इलेक्शन कमीशन ने यह कह दिया है कि ईवीएम का जो मामला है कि ईवीएम्स जो है वो स्ट्रांग रूम में हैं और ये जो ईवीएम्स की तस्वीरें चल रही हैं वो वो ईवीएम नहीं है जो इलेक्शन में यूज की गई। तो क्या आप लोगों को इस बात से आप संतुष्ट हैं या आपकी शिकायत बनी हुई है?
लगता है रोली जी की आवाज़ को हमारी आवाज़ नहीं सुनाई दे रही है।
आ, मुझे आपकी आवाज़ स्पष्ट नहीं सुनाई दे रही थोड़ा।
जी जी
जी, अब आप सुन रही हैं अगर तो मैं बता जो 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 इलेक्शन कमीशन ने अब जो सफाई दी है उसके बाद क्या अब आप संतुष्ट हैं कि ईवीएम मशीन्स जिसकी शिकायत हुई थी, जिसकी तस्वीरें चल रही हैं मीडिया पे, सोशल मीडिया पे, वो वो नहीं है, स्ट्रांग रूम में सुरक्षित है ईवीएम?
जी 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 जी। देखिए, इस बात को कैसे मान लीजिए, लगातार मीडिया इस तस्वीरों को दिखा रहा है और देश का सारा मीडिया तस्वीरों को दिखा रहा है। खासकर आप हर जगह से जो रिपोर्ट्स हमारे पास आ रही है, उत्तर प्रदेश से बहुत ज़्यादा रिपोर्ट्स आ रही हैं। और अभी एक तस्वीर मैंने ट्वीट की है प्रधानमंत्री, आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को संबोधित करते हुए, उसमें छोटे छोटे बच्चे जो हैं वो ईवीएम मशीन लेकर के जा रहे हैं। तो जो तमाम ऐसी घटनाएं आई हैं, चाहे वो चंदौली की घटना हो या अन्य प्रदेश के अन्य हिस्सों से आ रही हैं, इसके अलावा चाहे छत्तीसगढ़ से आ रही है, बिहार से आ रही है।
पर, पर रोली मिश्रा ये बताया गया कि रिजर्व ईवीएम थे जिसकी तस्वीरें हैं और जो ईपीएम
जी देखिए, आप आपको मैं बता देती हूँ कि ईवीएम वहाँ अंदर रखी हुई थी, उनमें से गाड़ी में भरकर जब बाहर जाने लगी तो वहाँ जो जनता थी, कार्यकर्ता थी, उन्होंने कहा कि मशीनें कहाँ जा रही हैं। उन्होंने जब हंगामा काटा तो वहाँ के एसडीएम या एडीएम है वो आकर के कहते हैं नहीं नहीं ये तो रिजर्व ईवीएम थी, इनको हम वापस कहीं और लेकर के जा रहे हैं।
जी, हमारे साथ एस के मेहंदीरत्ता साहब भी हैं जो कि पूर्व सलाहकार हैं चुनाव आयोग के।
तो कोई भी स्ट्रांग रूम है उसमें पूरी निगरानी होनी चाहिए थी और वो पूरी निगरानी का प्रयोग नहीं किया गया।
जी जी मेहंदीरत्ता साहब, आप सुन रहे होंगे जो आज आरोप लगाया जा रहा है विपक्षी पार्टियों की ओर से, 21 पार्टियां मिलकर के आई हैं, उनका यह कहना है कि किस तरह से ईवीएम निकाली जा रही हैं, एक जगह से दूसरी जगह ले जाई जा रही हैं, और जो चुनाव आयोग की सफाई आई है उससे वो संतुष्ट नहीं है।
देखिए, मैं जब तक सोचता हूँ कि जो सबसे पहले पोल ख़त्म होने के बाद सबसे पहले जो प्रायोरिटी होती है, जो मशीनें यूज़ की हुई हैं उनको एकदम से पोलिंग स्टेशन से जो जहाँ काउंटिंग हॉल या स्टोरेज हॉल है वहाँ पहुँचाया जाता है।
हम्म हम्म जी।
और उसको लिए सिर्फ यही नहीं कि हम उठा के किसी गाड़ी में या किसी ट्रक में ले जाएंगे, हम सब पोलिंग एजेंट्स को जो है परमिट करते हैं कि जब हमारी गाड़ी, कमीशन की गाड़ी, जब वो ईवीएम्स को लेके पोलिंग स्टेशन से स्टोरेज सेंटर तक जा रही है तो वो पोलिंग एजेंट्स उसका पीछा करते हुए, मतलब फॉलो करते हुए पोलिंग स्टेशन से लेकर काउंटिंग सेंटर तक जाते हैं।
हम्म जी।
और फिर जब उनके सामने वो वोटिंग मशीन्स जो हैं उनको पार्टीज़ को डिलीवर करवाते हैं और फिर उनको स्टोर रूम में रखते हैं, तो ये सारा प्रोसेस जो है पोलिंग एजेंट्स और कैंडिडेट्स की प्रेजेंस में होता है।
हम्म हम्म
अब जब जैसे अब कुछ कह रहे हैं कि कुछ रिजर्व ईवीएम्स जो हैं वो शायद टाइम पर नहीं पहुंची, तो उसके लिए
तो आप उसको बच्चों से करवाते हैं। मेरा एक सवाल है आपसे कि आप छोटे छोटे नाबालिग बच्चे जो 12 साल के 14 साल से है, एक देश के लोकतंत्र पर एक बड़ा
कौन सा वीडियो, कहाँ का वीडियो, फोटो आपने लिया है, आप उनको जवाब देने दीजिए रोली जी।
देखिए, मैंने वो वीडियो अभी नहीं देखा जिसमें बच्चों को इस्तेमाल किया जा रहा हो,
हम्म
जी जी।
तो उसको देखे बिना जो है मैं कोई इस पर कमेंट नहीं करूँगा। लेकिन अगर बच्चों से उठवाया जा रहा है और वो लेबर उनसे करवाई जा रही है तो ये बिल्कुल गलत है।
जी जी।
ये ऐसा काम नहीं करना चाहिए था।
जी।
हमारे इंडिया में एडल्ट जो है लेबर इतनी है कि हम उनको इस्तेमाल करना चाहिए।
हम्म जी, एक और सवाल मेहंदीरत्ता साहब, जो दूसरा इशू है कि वीवीपैट को पहले गिनती हो, उसके बाद अगर गड़बड़ी हो तो गिनती पहले वीवीपैट की हो फिर मिलान हो, ये बहुत बड़ी मांग है ऑपोजिशन की, इस पर आपकी राय?
देखिए, अभी तो उन्होंने आज एक जो डिमांड करी है कि भाई जो पांच पोलिंग स्टेशंस हर कंस्टिट्यूंसी में से आप जो
मैंने आपको ये फोटो भी दिखा दिया है।
हम्म
मिलान करेंगे,
ठीक है, तो उन्होंने कहा कि बाल श्रम जो है अपराध है, इस पर उन्होंने कहा कार्रवाई करेंगे
तो उसमें जो है
हम्म हम्म जी, अपनी बात पूरी कीजिए।
वो। जी।
तो उसमें जो है मेरी बात या तो मेरी बात सुन लीजिए कि जो हाँ जो पांच पोलिंग स्टेशंस की जो मिलान करना है, अब वो पहले कोई इंस्ट्रक्शंस यही है कि भाई काउंटिंग होने दो, उसके बाद में जो भी आप कहेंगे पांच पोलिंग स्टेशन रेंडमली सेलेक्ट करके हम उनकी मिलान कर लेंगे।
हाँ हाँ नहीं, आप अपनी बात पूरी कर लीजिए। जी।
अब अगर कुछ पोलिंग पार्टी, अब पॉलिटिकल पार्टीज ने आज एक नई डिमांड रखी है कि भाई पहले करो बाद में मत करो, तो मैंने जहाँ तक सुना है आपकी रिपोर्ट्स के मुताबिक तो इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि हम इस पर कल जो है विचार करेंगे
जी।
जी
और उनका ओपन माइंड है।
ठीक है।
तो अगर वो ठीक समझते हैं, और मुझे लगता है कि अगर इस डिमांड से अगर पॉलिटिकल पार्टीज़ की कुछ सेटिस्फेक्शन होती है तो उसको मान लेना चाहिए।
मान लेना चाहिए।
जी।
ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका मेहंदीरत्ता साहब। रोली मिश्रा, आप कुछ कहना चाह रही हैं लेकिन हमारे पास वक्त नहीं है अभी बिल्कुल, इसलिए आपको मैं इस वक्त ब्रेक ले लेते हैं और उसके बाद हम आप लौट लौटेंगे आपके पास।
जी जी सर, आप बने रहिए हमारे साथ।
तो आप देख रहे हैं इंडिया का फैसला और उसके पहले बात कर रहे थे इलेक्शन कमीशन, उसकी विश्वसनीयता और ईवीएम पे, और आ, समाजवादी पार्टी की प्रवक्ता रोली मिश्रा इसके ऊपर जवाब देना चाह रही थी। तस्वीरों को आप दिखा रही थी और आप अपनी बात आप जवाब देना चाह रही थी। रोली मिश्रा बताइए।
जी
जब सूचनाएं आनी शुरू हो गई तो हमारे कल राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय श्री अखिलेश यादव जी ने अपने कार्यकर्ताओं से ये कहा कि आप पूरी तरीके से मुस्तैद रहिए, स्ट्रांग रूम के बाहर रहिए। और जब उन्होंने अपने कार्यकर्ताओं से कह दिया कि स्ट्रांग रूम के बाहर रहिए तो उसके बाद से ये सूचनाओं का सिलसिला बढ़ता चला गया और ये पता चला कि पूरे प्रदेश में ही नहीं, देश में तमाम जगह ऐसी हैं जहां पर ईवीएम की मशीनें उठाई जा रही हैं, ले जाई जा रही हैं, ट्रांसफर करी जा रही हैं। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह लगाता है।
जी।
और दूसरी बात ये है कि हम लोग वो राजनीतिक पार्टियां, पुरानी राजनीतिक पार्टियां हैं, भारतीय जनता पार्टी जब सरकार और सत्ता में नहीं थी तब भी हम लोगों को राजनीतिक पार्टी का अस्तित्व था।
जी। माफ कीजिएगा, मेरे पास इतना ही समय है कार्यक्रम के लिए।
और लोकतंत्र में, लोकतंत्र में नागरिक एक साधारण नागरिक।
रोली जी, रोली जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। मेहंदीरत्ता साहब आपका जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अंबिकानंद जी आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। तो इसमें इतना ही प्रोग्राम है, देखते रहिए NDTV India.